हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी hibernate की सीरीज में। हम ऑलरेडी स्प्रिंग spring mvc कवर कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं hibernate. बहुत ही इजी कंसेप्ट है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं अगर hibernate की, तो hibernate एक ORM टूल है। इस टूल की हेल्प से हम अपना जो भी जावा हमारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको डेटाबेस में सेव कर सकते हैं। ठीक है, तो कुछ इस तरीके का हम कुछ करने वाले हैं। फॉर एग्जांपल अभी के लिए मैंने एक एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट ले रखा है। So we are going to use Hibernate और जितने भी हमारे क्रूड ऑपरेशन होंगे हम वो डेटाबेस में परफॉर्म करेंगे। अब ये जो hibernate है ये कुछ नई चीज़ नहीं है, इंटरनली ये भी जेडीबीसी को यूज़ कर रहा है जो हम पहले करते आ रहे थे। ठीक है, तो फिर से वही हो गया, हमारा परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट है। यहाँ पे hibernate को हम कुछ सेटिंग प्रोवाइड करेंगे, वो इंटरनली जेडीबीसी को कॉल करेगा और हमारा डेटाबेस के अंदर जितने भी हमारे क्रूड ऑपरेशन होंगे हम उनको एक एक करके करते जाएंगे। ठीक है, थोड़ा जेडीबीसी का रिकैप करते हैं। जब हम जेडीबीसी में काम करते थे हम कुछ सेटिंग्स प्रोवाइड करते थे जेडीबीसी को। अब वो सेटिंग क्या होती थी, जैसे ड्राइवर क्लास नेम हमको चाहिए, ठीक है, उसके बाद यूज़र नेम चाहिए, पासवर्ड चाहिए, यूआरएल चाहिए। ये तीनों सेटिंग हम ड्राइवर मैनेजर को देते थे, वो हमको कनेक्शन देता था। अब हम यहाँ पे चेक करते थे कि भाई if connection is not equal to null, कि कनेक्शन सक्सेसफुल है तो हम अपने क्रूड ऑपरेशन को परफॉर्म करते थे। ठीक है, अब ये जितनी भी सेटिंग थी, ये जो ड्राइवर क्लास नेम को लोड करना, ठीक है, ड्राइवर क्लास को लोड करना, यूआरएल हो गया, यूजर नेम हो गया, पासवर्ड हो गया, हमको ये hibernate को भी देनी है। ये तो देनी है, उसके साथ कुछ एडिशनल हमारी सेटिंग्स आ जाएगी, वो हम आने वाले लेक्चर्स में देख लेंगे। तो अब क्या होगा कि हमारा ऑब्जेक्ट होगा, hibernate बीच में आ गया, hibernate ये सभी सेटिंग को एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल से रीड करेगा, इंटरनली जेडीबीसी को कॉल करेगा और डेटाबेस के अंदर हमारे सब ऑपरेशंस हम करते जाएंगे। थोड़ा बात करते हैं इस फाइल के बारे में जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। पहली बात, इसका जो नेमिंग कन्वेंशन है वो हमको फॉलो करना है, तो वो होगा कुछ इस तरीके का, hibernate.cfg.xml। इस फाइल के अंदर दो हमको इंफॉर्मेशंस, दो तरीके की इंफॉर्मेशंस हमको यहाँ पे रखनी है। पहली इंफॉर्मेशन है डेटाबेस रिलेटेड, दूसरी इंफॉर्मेशन है जो हमारे जितने भी परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट हैं उनके रिलेटेड। ठीक है, तो भाई देखो डेटाबेस के लिए तो सिंपल वही आ गया, यूआरएल हो गया, ड्राइवर क्लास हो गया, यूजर नेम हो गया, पासवर्ड हो गया, ये डायलेक्ट है। ठीक है, और भी कुछ एडिशनल सेटिंग्स हैं जो हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे, तब अच्छे से समझ आएगा। और एक तो होगी डेटाबेस रिलेटेड इंफॉर्मेशन, दूसरी इंफॉर्मेशन है परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट रिलेटेड।
ठीक है, तो अब मेरे पास यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं। देखो अब मेरे पास यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं। पहला ऑप्शन ये है कि जो ये जो परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट की जो इंफॉर्मेशन है वो मैं एक सेपरेट फाइल के अंदर मैं रख लूं, जिस फाइल को मैं मैपिंग फाइल बोल लूंगा, ठीक है, उसके अंदर रख लूं। अगर मुझे सेपरेट फाइल नहीं बनानी है तो ये जो सेम इंफॉर्मेशन होगी ये परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट की, वो मैं hibernate dot C F G dot X M L के अंदर भी रख सकता हूँ। वो क्या इंफॉर्मेशन हमको रखनी है वो एक सेपरेट स्टोरी है, वो हम देख लेंगे, ठीक है। तो उसके बाद फिर से हमारा फिर से वो इमेज रिपीट कर देते हैं एक बार। ऑब्जेक्ट आ गया hibernate, बीच में आ गया hibernate ने कॉन्फ़िगरेशन फाइल को रीड किया, इसके इसके अंदर उसको डेटाबेस रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिल गई, हमारे जो परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट के उनकी इंफॉर्मेशन मिल गई और हमने डेटाबेस के अंदर अपने रिक्वायर्ड ऑपरेशंस परफॉर्म किए। अब देखो होने क्या वाला है। फॉर एग्जांपल अभी हम देखो ऑब्जेक्ट क्या होता है, जावा में क्लास है, तो बेसिकली हम एक पोजो क्लास बनाने वाले हैं यहाँ पे, या मैं क्या बोल, बोल देता हूँ कि परसिस्टेंट क्लास बनाने वाले हैं यहाँ पे। हर एक क्लास या ऑब्जेक्ट को जो मेरे को डेटाबेस में स्टोर करना है या कुछ कुछ भी हमको क्रूड ऑपरेशंस करने हैं, उनके उसके कोरस्पॉन्डिंगली एक डेटाबेस में टेबल भी बनेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एम्प्लॉय क्लास थी, अब इस क्लास के रिलेटेड एक डेटाबेस के अंदर टेबल भी बनने वाला है। चलो अब क्या हो रहा है, इस क्लास के अंदर बहुत सारी फील्ड्स होंगी जिनको हमको स्टोर करना है। इन फील्ड्स के कोरस्पॉन्डिंगली उसी टेबल में सेपरेट कॉलम भी बनने वाले हैं। फॉर एग्जांपल क्लास थी एम्प्लॉय, एम्प्लॉय के रिलेटेड एक टेबल बन गया एम्प्लॉय टेबल। इस क्लास के अंदर बहुत सारी फील्ड्स थी, इन फील्ड्स हर एक फील्ड्स के कॉरेस्पॉन्डिंगली उस टेबल के अंदर एक कॉलम भी होगा, ठीक है। कुछ इस तरीके का हम करने वाले हैं। एक छोटी सी मैंने आपको समरी बता दी है, ठीक है। अभी कुछ नई नई टर्म्स आने वाली हैं। फॉर एग्जांपल सेशन फैक्ट्री क्या होता है, सेशन क्या होता है, ट्रांजैक्शन ऑब्जेक्ट क्या होता है, क्वेरी ऑब्जेक्ट क्या होता है, वो भी हम अब देखेंगे आने वाली वीडियो में, ठीक है। तो चलो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.